ये देखिए गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं सेव भुजिया नमकीन की ग्रेवी वाली सब्जी, जो कि आप आपके घर में अगर कोई भी सब्जी किसी टाइम नहीं रह जाता रह होती है और अगर घर में कोई भी ना हो तो हम क्या करें, और कोई गेस्ट आ जाए तो हम क्या उसको खिलाएं या क्या दें। तो और इस समय बारिश का है मौसम, तो इस समय नमकीन है या कोई भी चीज़ है तो रख दो तो वो सीलन आ जाती है उसमें, बड़ी अजीब सी हो जाती है जिसको कोई भी खाना पसंद नहीं करता। तो आज हम वही रेसिपी बनाएंगे, उसी से यम्मी टेस्टी सी सब्जी बना करके रखेंगे। तो देखिए, दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, पाँच से छः कलियाँ लहसुन की और प्याज, दो मीडियम साइज़ के प्याज। तो ये देखिए थोड़ा सा डालेंगे ऑयल, दो स्पून के करीब, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, दो स्पून हम ऑयल डालेंगे खाली। तो आप देख सकते हैं हम इसे नई तरीके से एकदम ढाबा स्टाइल बनाएंगे। तो देखिए पहले लहसुन की कलियाँ डाल दी हैं, तो इनको एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। तो ये एक मिनट के लिए रोस्ट हो जाएंगी जब हमारी, तब हम इसमें आगे इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं ये बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी। जो बच्चे सब्ज़ी नहीं खाते हैं वो भी ये बहुत प्यार से खाएंगे। तो ये देखिए अब इसमें हमने डाल दिया है प्याज। एक मिनट हो गया था लहसुन को भूनते हुए, तो अब हमने प्याज डाल दिया है। प्याज भी देखिए रोस्ट हो गया है, स्पॉट पड़ चुके हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। ये देखिए इनको भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से चलाते हुए रोस्ट करेंगे। इससे क्या होगा ना, एक तो स्वाद एक अच्छा सा आ जाएगा, दूसरी बात है जब हम इसे पीसेंगे या करेंगे तो आगे में ज़्यादा भूनना नहीं पड़ेगा। तो देखिए स्पॉट्स हमारे टमाटर और प्याज और लहसुन अच्छे से भुन गया है, ठीक है। तो इसको अब क्या करेंगे, ठंडा कर लेंगे अच्छे से, बिल्कुल ठंडा करने के बाद में हम इसे मिक्सी में डालकर ग्राइंड करेंगे। देखिए एक बात और, अभी हमारी फ्लेम जो है बंद कर दी है हमने, मगर हमारी कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है, तो इसमें हम डाल देंगे एक मिर्च। देखिए तीखा आप अपने हिसाब से खा सकते हैं, हम यही वाली मिर्च यूज़ करते हैं तो हम डाल रहे हैं। अगर आप पिसी पाउडर वाली मिर्च यूज़ करते हो तो मत डालिएगा, वरना बहुत ज़्यादा खांसी आएगी तो आप नहीं कर पाएंगे। अगर हमने मिर्च इसको सा, साथ में ही डाल दिया होता तो ये ज़्यादा फ्राई हो जाती और बहुत ज़्यादा भस हो जाती, जिसकी वजह से खांसी आने लगती। तो इस वजह से तो देखिए सारे इंग्रेडिएंट ठंडे हो चुके हैं, तो उनको हमने ग्राइंड कर लिया है अच्छे से। देखिए पिस नहीं रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, दो से तीन स्पून के करीब हम पानी इसमें ऐड कर लेंगे, जिसकी वजह से ये ग्राइंड हो जाएगा। ये देख सकते हैं, क्योंकि जो टमाटर में जूस होता है ना, उसको तो हमने भून दिया अच्छे से, तो टमाटर का जूस ख़त्म हो गया। तो ये देखिए अच्छे से पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। ये देखिए सेव की नमकीन, जो अक्सर हम लोग चाय वगैरह के साथ बच्चे खाते हैं, सब लोग खाते हैं, ये सीलन की वजह से ख़राब हो गई है। तो इसको हम क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। तो देखिए इसमें हमने डाल दिया है ऑयल, ये पाँच से छः स्पून ऑयल अब हमने ले लिया है। ज़ीरा डाल दिया है एक स्पून के करीब, भून लिया है। अब वही मसाला अपना ऐड करेंगे। देखिए ये मसाला हमारा अच्छे से भुना हुआ है तो इसको ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, मगर इसमें जो अब हम मसाले ऐड करेंगे जैसे हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, इनको हम ऐड करेंगे तो ये हमें भूनने पड़ेंगे। तो देखिए एक स्पून हल्दी पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर, इसको हमने डाल दिया है नमक टेस्ट के अनुसार। अब इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, यानी भून लेंगे अच्छे से। जब तक भूनेंगे, ये देखिए भुना तो अच्छे से है, मगर जो हमने बाद में हल्दी डाली हुई है और धनिया डाली हुई है तो इनको भूनना बहुत ज़रूरी है। हल्दी में थोड़ा सा देर लगती है भुनने में, हल्दी का कच्चापन नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए अच्छे से भून लिया है, भून लिया है। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छे से हो गया है। तो अब हम डाल देंगे पानी। देखिए जिस हिसाब से आप ग्रेवी पसंद करें उस हिसाब से पानी ऐड कर दें। देखिए हमने वही जो मिक्सी के जार में हमने मसाला पीसा था उसी से हमने पानी ले करके अपनी ग्रेवी में डाल दिया है। क्यों? क्योंकि वो मसाले हमारे भुने हुए थे तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। और अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से बना पका लेंगे, इसमें बॉयल आने तक कुक करेंगे। तो देखिए अभी देख सकते हैं इसको हमने ढक दिया है अच्छे से। तो देखिए बॉयल आने लगा है। अब इसे हम क्या करेंगे, पाँच मिनट के करीब हम इसे भून ले, पाँच मिनट के करीब इसे इसमें बॉयल दे लेंगे, जिससे कि जो पानी का कच्चापन है वो भी दूर हो जाए और हमारा अच्छे से ग्रेवी थिक हो जाए। ये देखिए अब जितनी आपको थिक ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसे पका लें, मगर हम ये इंसिस्ट करेंगे कि बहुत ज़्यादा आप इसे गाढ़ा ना करें, बहुत ज़्यादा इसकी ग्रेवी थिक ना करें, क्योंकि ये जो सेव भुजिया अब हम डालेंगे, कस्तूरी मेथी डाली एक स्पून और अब डाल दिए सेव भुजिया। एक बात और गाइस, अगर आप ज़्यादा पतली गाढ़ी ग्रेवी कर देंगे या कम ग्रेवी करेंगे तो जो सेव भुजिया नमकीन डालेंगे वो भी पानी एब्जॉर्ब करेगा। तो देखिए सिर्फ और सिर्फ हमने दो मिनट के लिए डाली, डालकर रख दिया है, हमारी सब्जी बन चुकी थी। तो ये देख सकते हैं भुजिया कैसी हो गई नमकीन, और इतनी टेस्टी इतनी डिलीशियस हमारी नमकीन बन करके तैयार हुई है। इसे ज़्यादा देर रख देंगे तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए कोशिश ये करें जिस टाइम खाने चले उसके पाँच मिनट पहले हम अपनी ग्रे-, गरम ग्रेवी में इसे ऐड करें और फिर सर्व करें। तो इतनी यम्मी सी टेस्टी सी रेसिपी देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करें। Thank you, bye bye.